किताबी नॉलेज ये मोटिवेशन ये सब चीज़े ये अलग चीज़े धरातल को उतर की जहिए कहना तो अलग चीज़ें आपके और कभी बिहार में आपके दिखेगा तो ये दम्ने अलग दिलेगा पर हमारे या तो हम चीज़े भई पहाड काटने वाले लोग में तो ऐसा लगांग है लेकिन कितना बहाना बनाई आपको कितना रोएंगे कि आप हमारे पास इस चीछ की कमी है दुनिया का पूई इनसान पूर नहीं है सब के पास कुछ कमी है तो एक जिसे हम कहते हैं इत बड़े लेवल का आदमी है उसके पास बड़ा प्रॉब्लम है चोटक कर ठाथ चोटके प्रब्लम है, बड़े कुछ प्रब्लम है. धुनिया कोई आदमी जोड़ नहीं है जिसके प्रब्लम नहीं है. और प्रब्लम का आना बहुत जरूरी है, क्योंकि आवसकता ही अविस्कार की जनिनी होती है. अगर आपके पास कमी नहीं रहेगा, आपको सकरिये कहीं, कोई भी चीज का, यह पानी है यह आपके, इसकी वैलूट तभी बढ़ेगी, जब हमको जोर से प्यास लगेगा, अभी नहीं लगा है, इसका थोड़ा साम के लगता है कि कम, कोई वैलूट नहीं, अभी लगेगा न कि मतलब उसकी विरासत में मिल गई है, दाधा ने कोई बीनस करा किया, नहीं किया, जब इसको मिलता है तो उनalen अच्छे से नहीं समालता, कुछ लोग समाल भी लेते हैं, लेकिन कुछ लोग उसने अच्छे से नहीं नहीं समालता, कीम आश फोकश खोकर लागा है, यह लोगों के इसको थोड़ा साम को रोल देते हैं तो बड़ी जीमेदारी देने से फहले उपर वाला भी आपको टेस्ट करता है कि निकरेका हम लोगो छोटा से पोई समान करीते हैं तो ठोक बजा के चेट करते हैं इस तो अलेका कि नई सहलेगा एक चोटा सा बर्टन को खरीमे जाता तो पटक के दिखा देखिये मजबूत है तो उपर वाला भी जब आपको बहुत जिमेदारी देने वाला होता है तो पले सोचता है कि इसका टेस्ट कर बहुत लगों टेस्टे में भाग जाते हैं बगवान हमरा काहे लिए तुम मुसीबत लाया या जब उपर वाला तुमको ठुसी दिया था तो थैंक्यू कहना भूल गए थे और जब मुसीबत दी अच्छे करने के लिए तो परिशान हो गए आप छीजों से घबराना नहीं पांटकर के लिए जिसके जीवन में होना है आप एक साही रास्ते पेचा रहा है कि मतना हं पांट उल्किटमती खिए तो और觉का है शुक्ता शक्टा कर सकते हैं किने विए एक कोई लोग में से कोई। इस सबके जीवन में आएगी कटनाई है। कटनाई का हम आए निकल जाएंगे हम के नाने तो आए और कटनाई से आने से एक च्छी और फायदा होता है कि हम हें समाज की एक हो हिस्सा देखने को मिलता है जो हम नहीं देख पाते। कटनाई के बाद पता चलता है कि दुनिया कैसी थी और कैसा समझ रहती इसको बहुत जरूरी है इसी को समाज का एक अस्वी चेहरा दिखाते रहते हैं है यूचा अचानक सव DAN उचानक सफ़ोगी तेना डाद भी नहीं सफ़ल शकते दो अप kई झालपल होगे हैं आप लोके पास यूदू कि वह थेओंगे दारा जो देखेंगे अज द comply अज खनाते अच्छा वलता इखना और अच्छा बता aumento फड़ा टोड़ा चण में गिल्य सब्सक्राइब करें जितना जल्दी आपको कुछ एक्स्पिरियंस गें करेंगे फिर आगे बढ़ने कापको और जो भी कट नहीं होगी उससे आगे बढ़के निगलेंगे आपके बढ़ाते डिसीजन लेने के टाइम पे जादे किसी के इंफ्लुएंस मत हुएगा पर कई बार होता है कि हम किसी के दवाव में डिसीजन ले लेते हैं आप सुनिए सब की अकेले डिसीजन मत लिए तीन-चार आदमी से देखिए तरके ने तो मुहमद बिन तुगलक हो जाएगे अकेले कि अपने देखिए लेने के चकर में देख लिए तुछ ने कि अपने ने देख लिए और दूसरो के एक्सपिरियंसे सीखना पहुँ जरूरी है क्योंकि खुड के थोकरों से अगर आप सीखने की कोशिज की ज़िए तो साथिये जनम आपका ठोकर खाते हैं तो अविच्तव ज़ में खाते ही खतम होया तो दूसरा कठोकर से अप सिखने आप जाता है तो किसे से Mehrяжंसे जोढालना है कहां से एक से नहीं घूर ओलना है तो अ कभी कुछ अहाँ तो सीख लिया किए कि तभी-कभी आप छोटे लोग भी आपको बहुत अच्छा ग्यान देते हैं, कोई इस चीज का अंत नहीं होता है, सीखने का, सीखने के मांदे पर थोड़ा बेसरम बनना परता है, जहां से मन मिलें वहां से, सीख लेला चीज है, जो भी चीज है, हमको तो लगाता है, हम लोग कोई कुछ सिखा हमरे इसे दिसिजन लेने मामने की पीचर है, उतना बीजनास के पारे में हाट गो अपना इडिया ले था, टीचिंग के मामने में जाले था, तो लोग कापी इस चीजों महाश किया था, तो किसी से डिसकस कर लेना चीज़, और इंस्टेंट डिसिजन लेने से बचिए का, अचानक कुछ हुआ, नहीं हम भी ऐसा करेंगें, ऐसा नहीं होना जी, इंस्टेंट डिसिजन कभी भी हमेशा खतरनाग होता है, डिसिजन क्या ले रहे हैं, सामने वाले का सुनिये का, कई पर ऐसा होता है लोग, डिसकसन के नाम पे अपनी बतिया तो होता है, चार आदमी के हम ऐसा सुच नहीं तो आपके नीचे वाले लोग भी ना, आप ही के बात में हम यहां मिला देते हैं, तो बेटर है पहले उनके सुन, अपना बोलने से पहले उनकी बाते सुन लिजे, क्यों क्या कहना चाहिए, तब ही जाकि किसी डिसिजन पर पहुंचे, इस्टेंट डिसि